Okay, thank you Pulkit ji, bye bye. बहुत ही प्यारे बच्चों, आज फिर संजीव इंसान आपके सामने Rojgar with Ankit YouTube channel पर आप देख रहे हैं। वैसे मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, जो आप देख रहे हैं वो आपको दिखाई दे ही रहा होगा, Engine Cooling System, ठीक है ना। बहुत ही कूल तरीके से तैयारी कीजिए, जोश पूरा हो पर होश भी ना खोएं, है ना। बहुत ज़्यादा बर्डन भी नहीं लेना, परेशान भी नहीं होना। बिल्कुल कूलिंग सिस्टम कौन सा, ये जो आपका हेड है इसको कूल रखते हुए तैयारी कीजिए, ठीक है ना। तो Delhi Police Driver में ड्राइवर्स का एक स्पेशल पार्ट पचास मार्क्स का जो आता है, उसी में जो आप चलाना अगर सीख जाते हैं, नियमों की जानकारी अगर ले लेते हैं मोटर व्हीकल एक्ट में जो हमने किया, तो उसके बाद लास्ट में ये बच जाता है, है ना, क्योंकि नियमों की जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आपको रोक के पुलिस वाला पूछेगा ये कागज़ है, कैसे चला रहे थे, स्पीड लिमिट कितनी थी, ठीक है। व्हीकल के बारे में नहीं पूछते हैं, बट व्हीकल की भी आपको ध्यान रखनी होती है, वरना वो ठीक ठाक नहीं चलेगा। तो Vehicle Maintenance में आप क्या देखोगे, Engine Cooling System. <coughs> अगर आपने इंजन को गर्म कर दिया है ठीक ठाक से ना चला के, या ठीक से भी चलाओ, इंजन तो गर्म होगा ही होगा, है ना। क्योंकि हमारा इंजन किस आधार पे चलता है, पहले भाप वाला इंजन होता था, अब भी मोर आर लेस अब यही कह सकते हो, आग तो लगती है इंजन में, जो पेट्रोल हो चाहे आपका डीजल हो, जो सिलेंडर है उसमें आग लगती है, ठीक है, और फिर उससे एनर्जी पैदा होती है, तो गर्म तो होगा ही। तो उसी को हम कूल करने की आज पूरी कोशिश करेंगे कि हम इंजन को कूल करें। तो आप सभी बच्चे हम साथ लगते हैं कूल करने के लिए, ठीक है। बहुत ही कूल तरीके से क्लास चलेगी। चलिए तो आ जाते हैं। आप बच्चों के नाम आप अज्यूम कर लीजिए कि मैंने सबके नाम ले लिए और आप खुश हो जाइए, ठीक है ना। मान लीजिए, उससे हमारा एक डेढ़ मिनट बच जाएगा। और आप सभी को राम राम और गुड इवनिंग, वो भी आप मान लीजिए, ठीक है। राधे राधे सबको। अच्छा, अब देखो आज क्या पढ़ेंगे हम, अंदाज़ा आपको हो गया Engine Cooling System कि हमने पहले पढ़ा इंजन कितने प्रकार के होते हैं, कैसी इसकी वर्किंग होती है, क्या क्या इसके पार्ट होते हैं, कैसे इसमें एनर्जी पैदा होगी, कैसे इसमें आग लगेगी, है ना, आग लगेगी। <laughs> अच्छा, ऐसा गाना भी है शायद, है ना, आग लगेगी, सुना है आपने? तो मुझे जैसे ही मैंने बोला तो एकदम से क्लिक किया माइंड में, यार ऐसा गाना है आग लगेगी, या फिर ये गाने में ये ये लाइन आती है, सिर्फ ये दो वर्ड आग लगेगी, बहुत बार आता है, है ना। शायद आपने सुना हो तो आपको पूरा पता हो उसका, मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्टली वो गाना, ठीक है। <clears throat> तो आग पे थे हम और आपके सामने भी ये धुआं निकलता हुआ दिखाई दे रहा है कि अगर मतलब इंजन को ठीक ना रखा जाए तो ऐसे धुआं निकलेगा, तो इंजन को कूल हम कैसे रखें, है ना। जो आग लग के एनर्जी पैदा होती है उसको कूल करना है हमने।
कूलिंग सिस्टम क्या है, है क्या ये कूल करना मतलब क्या है, ये सिस्टम क्या है कूल करने का, कैसे कूल करोगे? क्या एक आदमी बिठा दोगे गाड़ी के बोनट पे कि वो पानी डालता रहे? ठीक है, कैसे करोगे? इसकी ज़रूरत क्यों है वो थोड़ा थोड़ा आपको मालूम हो गया, क्योंकि इंजन गर्म हो जाता है, सिलेंडर में आग लगती है उससे, ठीक है। एक्सीडेंट हो गया रब्बा रब्बा, ये गाना है, पता नहीं इस आग लगा देंगे <laughs> ये भी नहीं है। टिप टिप बरसा पानी, ये भी नहीं है। हाय गर्मी, हाँ शायद ये है, हाय गर्मी, इसमें आग लगेगी कई जगह शायद आता है, मुझे ऐसा लग रहा है। <clears throat> आग लगे चाहे बस्ती में, बाबा तो रहता मस्ती में। तो सचिन जी देखो कितने मस्त हैं, क्या बात है। चलिए तो जीतू ऐसा है कि अगर हम इसकी ज़रूरत है और इस सिस्टम को हम जानना चाहते हैं तो फिर हम ये देखेंगे इसके अंग कितने हैं, क्या पार्ट हैं, क्या पुर्जे होंगे इसके अंदर, है ना। सिस्टम छोटा मोटा तो होगा नहीं कि इस पेन की तरह छोटा सा सिस्टम, ठीक है। पानी में आग लगी, वेरी गुड। आप तो सारे मोहम्मद रफ़ी बैठे हो, है ना, पढ़ाई में ध्यान है नहीं, उसका कोई क्वेश्चन पूछ लो तो इतने जवाब नहीं आएंगे जितने इसमें आगे गाना पूछते ही। अच्छा, श्रीनगर से क्लास ले रहे हैं सुरेश यादव जी के ताल लिए तालियां भाई, फोर्स में है ये तालियां, और आपको सैल्यूट भी। <clears throat> फोर्स में और श्रीनगर में तैनात है अपने देश की रक्षा के लिए, वाकई सैल्यूट है आपको। अच्छा, कितने प्रकार का होता है कूलिंग सिस्टम? कि हो सकता है कि एक आदमी ने कूलिंग सिस्टम बनाया पहले, फिर दूसरा कुछ बेहतर लेके आ गया, तीसरा कोई बेहतर ले गया, कितने प्रकार का हो रहा है, है ना। अंतराक्षरी से किसकी ओर, <laughs> पढ़ाई की ओर। कैसे काम करता है ये, है ना, कैसे काम करता है, कार्य विधि कैसी है, प्रोसेसिंग कैसी है इसकी, वो पढ़ेंगे। और इससे संबंधित प्रश्न, हमारा एक स्टूडेंट जिसका मुझे याद नहीं आ रहा, तुषार नाम था, क्या नाम था, वो रोज़ कहते हैं गुरुजी प्रश्न, गुरुजी प्रश्न, तो आज प्रश्न आज से स्टार्ट कर दिए हैं। इसके बाद हम इसके क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम आ गए हैं Engine Cooling System पहले क्या है वो पढ़ेंगे। तो इसमें मैं एक चीज़ तो ये लिख दूं कि आपका जो इंजन है, इंजन गर्म होता है, आपको पता होगा इंजन गर्म होता है। इंजन गर्म होने की वजह क्या रहती है, क्यों गर्म होता है इंजन? क्योंकि पिस्टन में आपकी हीट उत्पन्न होती है, पिस्टन में आग लगती है, ठीक है, पिस्टन में आग, जो आपका हवा जाती है उसमें तेल जाता है उसमें, ठीक है, हवा को कंप्रेस किया जाता है, उसमें आग लगती है, फिर तो आग भी लगती है और उसको हीट भी कह सकते हो, भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर वहाँ का हाई हो जाता है। तो इंजन तो गर्म होगा ही ऑफकोर्स, जो सिलेंडर और वो पार्ट है वो गर्म हो जाएगा आपका, <clears throat> ठीक है, ये हो गया। तो इसी को इंजन का जो तापमान है, तापमान है आवश्यक स्तर तक, आवश्यक, आवश्यक हो गया मतलब भी जितना ज़रूरी है, आवश्यक स्तर पर बनाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए, रखने के लिए इसे ठंडा करना, कूल करना कह दूं, कूलिंग सिस्टम या ठंडा करना एक ही बात है। उसको ठंडा करते रहो भाई कि टेम्परेचर ज़रूरत से ज़्यादा ना चला जाए, ठीक है। अच्छा ये हो गया। आ, बुक अपडेट के रिगार्डिंग मैं ये कह सकता हूँ कि जैसे एक लोट पहले छप के आया था, अब दूसरा लोट जो है वो छप के आ रहा है। और कुछ बच्चों ने जो व्हाट्सअप नंबर है या कॉलिंग नंबर है ना, जो हेल्पलाइन नंबर है rojgar with Ankit का, उस पर जिन्होंने कॉल करके कुछ मिस्टेक्स वगैरह बताई थी, उनका संज्ञान लेते हुए जो नेक्स्ट लोट जो आ रहा है उसमें शायद उन्होंने कुछ चेंजेस किए हैं, ठीक है। कहाँ कहाँ चेंजेस किए हैं वो, वो मुझे नहीं पता है। हाँ, तुषार की बात कर रहे थे हम। तो ये है भाई आपका Engine Cooling System. <clears throat> ये चित्र है, कैसा दिखाई दे रहा है आप बताइए, कितना साफ दिखाई दे रहा है एक तो ये बताइए, ठीक है। अच्छा, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। <clears throat> कूलिंग, कूलिंग सिस्टम की आवश्यकता क्यों पड़ी। देखो ये वाला चित्र देखो, इसके अंदर आपके एक यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे, अगर थोड़ा थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा हो ब्लैक ब्लैक में, ये चार। अच्छा ये क्या है आपके, ये है आपके सिलेंडर। अब इन चार सिलेंडरों में पिस्टन चलेगा, आग लगेगी, गर्म होगा, ठीक है ना, उसी को कूल करने के लिए करते हैं। ये आपको चित्र दिखा दिया जिसमें आपको सिलेंडर थोड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है। इसमें सिलेंडर है, इसमें पिस्टन है आपका, और इसमें थोड़ा बड़ा आपको दिखाई दे रहा है सब कुछ। यहाँ से इंजेक्टर से तेल आ रहा है, कल हमने इंजेक्टर पढ़ा था, ये छोटा चित्र उसका, ठीक है ना। यहाँ पे देखो कि हीट उत्पन्न हो रही है, लाल लाल दिखाई दे रहा है ना, इसको मैं हीट लिख देता हूँ, हीट, ये हीट है आपकी, ये गर्मी उत्पन्न हो रही है, ठीक है। और यहाँ पे आपका ऑयल या वाटर आके इसको क्या कर रहा है, कूलेंट क्या कर रहा है, इसको कूल कर रहा है, इसलिए ये ग्रीन में दिखाया है कि बाहर ऐसे जगह होती है, ऐसे पाइप सी यूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ठंडा पानी या ठंडा कूलेंट गुजरेगा ना, तो उससे जो भी आपका बर्तन लगा लो या सिलेंडर लगा लो, उसकी बाहरी त्वचा पे ठंडा पानी होगा तो वो थोड़ा थोड़ा अंदर से भी ठंडा होता रहेगा, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, बैड बॉय नाम है पर आपने जो आंसर है वो अच्छा दिया है। अच्छा ये देख लिया आपने, ये हीट उत्पन्न करेगा तो ये आवश्यकता है, ठीक है ना। कूलिंग सिस्टम की क्यों आवश्यकता है, इंजन को आवश्यक तापमान, आवश्यक तापमान पर बनाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए, ठीक है बच्चों, ये हमने पहले भी कर लिया था। अच्छा, पेड वाली क्लास बच्चे जो बैच आ रहा है ना वो 10 तारीख से स्टार्ट होगा बैच। rojgar with ankit ऐप आप इंस्टॉल कर लीजिए मोबाइल में, उसी में आपको मिल जाएगा। और 10 जून से स्टार्ट होगा वो, 10 जून से आप उसको खरीद सकते हो। क्लासेस 20 से स्टार्ट होंगी, 20 जून से क्लास स्टार्ट होंगी उसमें, ठीक है। <clears throat> तो कपिल बात यह है कि कूलिंग सिस्टम के बारे में आपने पढ़ा थोड़ा थोड़ा, पूरा नहीं पढ़ाया अभी मैंने, अभी तो एक एक पार्ट करेंगे इसका, जस्ट एक ओवरव्यू दिया है कि ये ठंडा करने के लिए होता है इंजन को। ठंडा करने के लिए भी नहीं, स्पष्ट शब्दों में कहूँ ठंडा करना भी, इंजन ठंडा हो जाए तो भी गाड़ी जाम हो जाती है, चलता नहीं। अगर ज़्यादा ठीक शब्दों में कहा जाए तो कि इंजन का जितना ज़रूरी हो वहाँ तक तापमान बनाए रखने के लिए, इंजन ओवर हीट ना हो जाए उसके लिए, ठीक है। इसके प्रकार कितने होते हैं? इसका एक प्रकार तो ये होता है कि air cooling system, air cooling system. एक दूसरा प्रकार होता है लिक्विड, लिक्विड, लिक्विड मतलब तरल, तरल समझते हो ना आप, द्रव रूप में कूलिंग सिस्टम, ठीक है। और जो लिक्विड कूलिंग सिस्टम है इसके फर्दर फिर दो प्रकार हो जाते हैं। एक आ जाता है आपका वाटर कूलिंग और सिस्टम आप लिख लेना आगे, और एक हो जाता है आपका कूलेंट कह दो या ऑयल कह दो, ऑयल कूलिंग। और ऑयल को अगर साधारण शब्दों में कहा जाओ तो आपने कूलेंट नाम सुना होगा, है ना, कूलेंट डालते हैं, वो आपका स्काई ब्लू से कलर का होता है, ठीक है बच्चों। अच्छा, ये आपके प्रकार हो गए। एयर वाला क्या होता है कि एक पंखा सा लगा दो, वो पंखा एयर करेगा और वो ठंडी हवा आगे जाती रहेगी, इंजन ठंडा होता रहेगा। दूसरा कि जैसे बाइक वगैरह होते हैं उसमें इतनी जगह नहीं होती सब कुछ लगाने की, और उसमें इंजन इतना गर्म भी नहीं होता, ओपन एरिया होता है चारों ओर बाइक में, तो हर जगह से हवा ऐसे आ रही होती है, तो खुद हवा ही सीधा, कोई पंखा लगाने की जरूरत नहीं, सीधी हवा आ रही है तो वो हवा उसको ठंडा कर रही है, तो वो भी एक तरह से एयर कूलिंग सिस्टम है। और अगर पंखा लगा हुआ है तो भी वो एयर कूलिंग सिस्टम है। अगर कोई ऐसा सिस्टम लगाते हो जिसमें जैसे आपने रेडिएटर देखा होगा, हांडी सी, उसमें या तो पानी डाल देते हैं या कूलेंट डाल देते हैं और वो उसमें चलता रहता है, है ना, पानी उसमें चलता रहता है, तो वो वाला सिस्टम को आप वाटर डालो तो वाटर कूलिंग सिस्टम, कूलेंट डालो तो ऑयल कूलिंग सिस्टम वो होता है, ठीक है, ये है। अच्छा, आपका जो होते हैं ना कि हल्के वाहन, हल्के वाहन आ गए आपके, ठीक है। अच्छा, बाइक वगैरह हो गए आपके, बाइक वगैरह में इतनी सिस्टम, रेडिएटर वगैरह ये सब इतना सिस्टम लगा ही नहीं सकते, छोटा सा तो होता है वो उसका साइज। तो ये सब में आपका कौन सा काम करता है, ये आता है एयर कूलिंग का यूज़ किया जाता है, एयर कूलिंग सिस्टम का, ठीक है। अच्छा, आपके जो हैवी वाहन हो गए, हैवी व्हीकल हो गए, हैवी कह दो या मीडियम वाले भी हो गए, ठीक है ना, कार जीप वगैरह हो गए, ये है ना, उसमें कौन सा हो जाएगा आपका ऑयल कूलिंग कह दो। आजकल ऑयल कूलिंग सिस्टम ज़्यादा चल रहा है, ठीक है ना, ये यूज़ कर रहे हैं बजाय कि वाटर कूलिंग के, ठीक है बच्चों। वाटर कूलिंग भी यूज़ कर सकते हैं और कूलेंट, कूलेंट ज़्यादा एफिशिएंट मानते हैं उसको ठंडा करने के लिए, तो ऑयल कूलर यूज़ करते हैं उसमें, ठीक है। अच्छा, तो मोहित शामली से है, वेरी गुड। कूलिंग सिस्टम के अंग, अंग कह दो, कंपोनेंट कह दो, पार्ट्स कह दो, पुर्जे कह दो, वो कौन कौन से है वो भी हम इसमें देख लेंगे, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं फिर। डीजल इंजन जो है पेट्रोल इंजन के मुकाबले शोर क्यों ज़्यादा करता है, उसका देखो मैकेनिज्म जो है ना डीजल इंजन का वो डिफरेंट है। इसमें क्या होता है कि एयर और ऑयल एक साथ जाता है पेट्रोल वाले में, स्पार्क से क्या होता है चिंगारी छूटती है, आग लग जाती है। डीजल वाले में क्या होता है कि डीजल वाले में पहला जो स्ट्रोक लगता है, फोर स्ट्रोक इंजन में पहला स्ट्रोक क्या करता है, पहला स्ट्रोक सिर्फ हवा आती है और हवा को पिस्टन ऐसे दबाव मारता है, तो उसमें घर्षण ज़्यादा होगा ना, क्योंकि उसमें तेल नहीं है, तेल में चिकनाहट होती है, ठीक है, तेल तो है नहीं, तो वो हवा को कंप्रेस करेगा सिर्फ। तो पिस्टन और आपस में ये क्या है, सिलेंडर है, ये ऐसे चलते हैं। और कंप्रेशन रेशो ज़्यादा होता है डीजल में, क्योंकि उसमें क्या होता है कि उसमें हवा होती है ज़्यादा, और अगर ऑयल होगा उसमें कुछ ऑयल आ जाएगा तो हवा रहेगी कम, तो हवा कंप्रेस कम होगी, तो हीट कम उत्पन्न होती है, इसमें हीट ज़्यादा उत्पन्न होती है, ठीक है ना। तो पूरी की पूरी हवा ही आती है, जितनी मात्रा है, जितनी उसमें जगह है, सारी की सारी हवा आएगी उसमें। तो डीजल वाले में तो पहले, दूसरे में आता है वो तो आपका तेल है जो, तो इसमें क्या होता है पेट्रोल वाले में तो तेल शुरू में ही आ जाता है हवा के साथ मिलके, तो सिर्फ वो हवा को कंप्रेस करेगा, हीट भी ज़्यादा उत्पन्न होगी, घर्षण भी ज़्यादा उत्पन्न होगा, तो उसमें आवाज़ डीजल वाला ज़्यादा करता है, पेट्रोल वाला कम करता है, ठीक है। कूलेंट जो है सर्दियों में जमता नहीं है, वेरी गुड मोहित को देखो अच्छी नॉलेज है, ठीक है। टेस्ट बच्चे रोजगार विद Ankit जो हमारा ऐप है उस पर संडे को होता होता है, इस संडे को आपको टेस्ट मिल जाएगा वहाँ पे, और पिछले टेस्ट भी पड़े होंगे वो भी आप करके देख लेते कर, कर सकते हो, काफ़ी सारे टेस्ट हो रखे हैं। अच्छा, अंग की बात कर लें इसमें, ये आपने देखा होगा ऐसा गाड़ी के आगे आगे सबसे आगे आगे पार्ट में होता है ये। ये क्या है इसका मैं अगर यहाँ नाम पहले बताओ, ये नाम दिखाई दे रहा है आपको, पढ़ पा रहे हो? यहाँ लिखा हुआ है इसका नाम, अगर नहीं दिखाई दे रहा तो बता दो आप, है ना।
रेडिएटर, ठीक है, ये आपका रेडिएटर है, पहले नाम ही लिख देता हूँ इसमें। ये आपकी ट्यूब्स हैं, ऐसे ट्यूब बनाई हुई है ऐसे, ठीक है, तो इसको मैं लिख देता हूँ ट्यूब। ट्यूब भी इसमें ये देखो ये ऐसे है, कई है ट्यूब ऐसे। अच्छा, और क्या है इसमें, ये वाला, ये ढक्कन यहाँ पे लगा हुआ है, ये ये है आपका प्रेशर कैप, कैप कहूँ या टोपी कहूँ, चलो प्रेशर कैप लिख लो इसको, ठीक है। इसका रिजर्वर, रिजर्व टैंक कह सकते हो इसको, रिजर्व टंकी या टैंक कोई, ठीक है। अच्छा, फीड लाइन कह रखा है इसको, फीड लाइन, फीड लाइन। आप सोच रहे हो कि मैं सिर्फ नाम पढ़ रहा हूँ, बता नहीं रहा, पहले ये नाम लिख दूँ मैं, उसके बाद हम एक एक से मुलाकात करेंगे। अच्छा, ये है आपका पंप, यहाँ पे ये बना दिया आपका पंप। इसके अलावा क्या है हमारे पास, ये वाली लाइन आ रही है कि ये देखो ये वाली लाइन यूं, ठीक है, और वापस इंजन में जा रही है। इसका नाम इन्होंने रखा है बाईपास, बाईपास लाइन हिंदी में रख देते हैं, है ना, लाइन, ठीक है। अच्छा, ये क्या है, थर्मोस्टेट, ये वाली चीज़ यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, जो मैं लिख, थर्मोस्टेट जो मैं लिख रहा हूँ वो दिखाई दे रहा है क्या, पहले ये भी बता दो, पहले वाला तो दिखाई क्या पता ना दे रहा हो छोटा छोटा। इसके अलावा कोई इसमें पार्ट बचा हो तो मैं लिख देता हूँ। <clears throat> रेडिएटर के दो टैंक होते हैं। अच्छा, इसमें मैं पेन दूसरा यूज़ करूँ शायद, ब्लैक, ये हो जाएगा आपका लोअर, लोअर टैंक, और ये आपका अपर टैंक, ठीक है ना। दो टैंकों के बीच में ट्यूब हो गई, ऊपर वाले टैंक से नीचे वाले टैंक तक ट्यूब से जुड़ा हुआ है ये, ठीक है इतना। अच्छा, अब हम स्टार्ट करते हैं। चलो तो वन बाय वन पार्ट हम डिस्कस करते हैं। अब ये देखो कि आग या वो कहाँ पैदा हो रही है, यहाँ पे पैदा हो रही है सिलेंडर के अंदर। ये क्या है बच्चों, आपके सिलेंडर हैं चार, इसमें पिस्टन चल रहा है, घर्षण हो रहा है, गर्मी उत्पन्न हो रही है। यहाँ पे क्या हो रही है उत्पन्न, गर्मी, हीट लिख दो, वो उत्पन्न हो रही है। इसको ठंडा करना है, ठंडा करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ठंडा करने के करना क्या है, यहाँ पे देखो ऑयल कहाँ है, देखो ये रेडिएटर है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें आप यहाँ से इस टंकी को खोलकर यहाँ पे क्या डाल सकते हो, या तो पानी डाल सकते हो, ठीक है ना। स्पेस इटरेशन, सिद्धार्थ बालियान, अच्छा अच्छा, तो सिद्धार्थ इसमें आप तो पानी डाल सकते हो या कूलेंट डाल सकते हो, ठीक है ना। तो आपने तेल डाल दिया इसके अंदर, ठीक है बच्चों। इससे ये तेल नीचे आया, नीचे आके यहाँ से ऐसे गया और यहाँ चला गया पंप के पास। पंप ने पंप करके तेल आगे यूँ दे दिया और आगे किसके पास चला गया, ये आगे चला गया इसमें, यहाँ पे। अब देखो सिलेंडर के यहाँ भी जगह है, यहाँ भी जगह है। अब हर जगह अगर क्या हो जाएगा, ठंडा कूलेंट होगा तो ये बाहर से ठंडा कूलेंट लगेगा तो ये सिलेंडर बेचारे ठंडे हो जाएंगे। और फिर पानी क्या हो जाएगा, पानी या कूलेंट गर्म हो जाएगा, क्योंकि दो चीज़ों को रखते हो आप। जैसे आपने कटोरी में खीर ली, खीर ठंडी करनी है, आप बड़ी सी परात या थाली ले लो पानी से भर के, ठंडे पानी की, खीर की जो कटोरी उसमें रख दो, खीर आपकी ठंडा होना शुरू हो जाएगी, पानी आपका गर्म होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आपकी हीट जो है वो ट्रांसफ़र होती है किसमें, ज़्यादा हीट है उससे कम हीट की तरफ। तो इससे क्या होगा कि ये सिलेंडर तो क्या हो जाएगा बच्चों, ठंडा होना शुरू हो जाएगा, और जो कूलेंट है वो गर्म, तो वो गर्म कूलेंट है वो यहाँ ऊपर जाएगा, ऐसे ऊपर चला गया, ऊपर यहाँ चला गया। और ये क्या है, थर्मोस्टेट है। थर्मोस्टेट एक ऐसा उपकरण इन्होंने बनाया कि कूलेंट अगर ठंडा हो तो वापस भेज दो उसको, कूलेंट अगर ठंडा है, ज़्यादा गर्म नहीं है तो उसको वापस भेज दो। और अगर ऐसा लगे कि कूलेंट बहुत ज़्यादा गर्म है, इंजन में नहीं रहना चाहिए, अब ये इंजन को नुकसान होगा, तो उसको वो क्या करेगी, वो ऊपर यहाँ से आगे भेज देगी ठंडा करने के लिए, ठीक है। तो इसको पता होता है कि इस डिग्री तक, टेम्परेचर तक इसमें ऐसी सेटिंग होती है कि वो नीचे भेजती रहती है, उसके बाद अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए तो वो ऊपर भेज देती है। तो ये फिर क्या है कि यहाँ आता है और यहाँ आके इसमें अपर टैंक में आ जाता है रेडिएटर के। इसके आगे पंखा चल रहा होता है, फ़ैन, और वो रेडिएटर को ठंडा कर रहा होता है। और यहाँ से आते हुए यूँ आता है तो वो जो ठंडी हवा से ऊपर से नीचे आने तक वो कुछ ना कुछ ठंडा हो जाता है कूलेंट, और इसके बाद यहाँ से फिर वापस चला जाता है इसमें, ठीक है। दूसरी बात, कई बार अगर बहुत ज़्यादा गर्म हो, वो ठंडा ना हो पाए, तो ये प्रेशर कैप होती है, ये प्रेशर नापती रहती है उसकी हीट का, कि कूलेंट ज़्यादा गर्म है ना तो वो कितना प्रेशर पैदा कर रहा है। अगर ज़्यादा है तो नीचे इंजन में भेजने के बजाय कुछ गर्म कूलेंट को वो यहाँ भेज देगी ये रिजर्व टैंक में, ठीक है। और यहाँ से यहाँ जाते जाते धीरे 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 कुछ ना कुछ टेम्परेचर तो उसका कम होगा ही, ठीक है। इसमें पड़ा रहेगा वो, और फिर धीरे धीरे फीड लाइन से इसमें ज़रूरत के हिसाब से जाता रहेगा, ऐसे वापस वैसे ही इंजन में जाता रहेगा ज़रूरत के हिसाब से। अगर ज़रूरत नहीं है तो थोड़ा बहुत इसमें रहेगा, ठीक है, ये हो जाएगा।
हाँ, मैंने भी ये कई जगह यही पढ़ा कि थर्मोस्टेट वाल्व जो है उसका टेम्परेचर सेट किया होता है 80 डिग्री तक। 80 डिग्री पे ऊपर की तरफ खुल जाता है और कहता है कि भाई ठीक है, अब तो इसको ठंडा होने के लिए भेजो, अब बस की बात नहीं है। इसमें एक्चुअली वैक्स लगाई जाती है, वैक्स, ठीक है, ऐसी वैक्स लगाई जाती है, वैक्स मतलब मोम, मोमबत्ती आपने सुना होगा, मोम, कि जो 80 डिग्री सेल्सियस पे पिघलना शुरू कर देती है। 80 डिग्री होगा तो वो पिघल जाएगी, पिघल जाएगी ना तो ये वाला भाग, यहाँ वैक्स लगी हुई है ना, ये ये अगर पिघल जाएगी ना तो ये फिर ऊपर की तरफ चला जाए, ये नीचे की तरफ जाएगा, क्योंकि जो वैक्स है ना पिघलने के बाद क्या बनेगी, लिक्विड बनेगी। लिक्विड बनेगी तो उसको ज़्यादा जगह की ज़रूरत पड़ेगी, लिक्विड ज़्यादा जगह लेता है, है ना, ठोस से। अभी ठोस में है वो लिक्विड बनेगी, फैलेगी, ज़्यादा जगह लेगी, तो ये नीचे की तरफ जाएगा, ये नीचे आके इसको बंद कर देगा, ये तो बंद हो जाएगा और ऊपर वाला हिस्सा खुल जाएगा और ये कूलेंट ऊपर की तरफ जाने लग जाएगा जो पहले नीचे की तरफ जा रहा था ऐसे, है ना। ठंडा है तो नीचे जाएगा और 80 से गर्म है तो ऊपर की तरफ जाएगा। तो ये इसके अंग थे। आप उम्मीद है कि अंग आपको समझ में आ गए होंगे, उनका काम भी समझ में आ गया होगा, जान पहचान हो गई होगी। अगर किसी को कोई दिक्कत है इसमें, कोई चीज़ समझ नहीं आई कि कौन सा किस लिए होता है, तो पूछ सकता है कि कौन सा पार्ट किस काम आता है। ठीक है बच्चों, अब मैं आगे चलूँ। अब एक एक पार्ट को थोड़ा सा बड़ा करके दिखा रहा हूँ क्योंकि हो सकता है उसमें आपको दिखाई ना दिया हो। ये रेडिएटर आपका, ये देखो यहाँ लिखा हुआ है, ये शायद दिखाई दे जाएगा आपको, ये रेडिएटर है, ठीक है। ये देखो यहाँ से इसमें आ रहा है कूलेंट, ये ठंडा होके और फिर यहाँ से चला जाएगा इंजन में। अच्छा, ये फ़ैन है, पंखा अगर दिखाई दे रहा हो तो यहाँ लिख भी देता हूँ मैं, पंखा। ये पंखा है, ये कूलेंट को क्या कर रहा है, ये रेडिएटर को, यहाँ रेडिएटर है, रेडिएटर, रेडिएटर को क्या कर रहा है बच्चों, रेडिएटर को कर रहा है ठंडा। रेडिएटर को साफ करने के लिए क्या है कि आप घर पे आपके टूटी वगैरह हो ना तो उससे पानी मार दिया करो उससे, इस पे, पर बहुत ज़्यादा प्रेशर वाला मत पानी मत मारना, क्योंकि आपने देखा नहीं इसमें छोटी छोटी फिन्स होती हैं, जालियाँ होती हैं हल्की हल्की, वो हो सकता है टूट भी जाए, ठीक है ना। ठीक ठाक प्रेशर से कोई टूटेगी नहीं, मतलब नॉर्मल प्रेशर से। जैसे गाड़ी वाले धोते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेशर भी रखते हैं, उसकी बात कर रहा हूँ मैं। ठीक ठाक प्रेशर से इसको धो दो, इसमें कचरा मिट्टी वगैरह है वो निकल जाएगा, ठीक है। हाँ, कूल कूलिंग सिस्टम दो प्रकार के होते हैं, एक पानी से, एक लिक्विड, सॉरी एक एयर से, हवा से, और एक लिक्विड से। लिक्विड में फिर पानी से कर लो या फिर कूलेंट या कोई ऐसा ऑयल आता है उससे कर लो। ये वाला आपका पंप होता है यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होता है, पंप होता है जो आगे पहुँचाता रहता है इंजन की तरफ, पंप कर करके कूलेंट को, ठीक है। पंप जो हमने पहले भी दिखाया होगा, दिखाऊँ आपको कहाँ पे होगा, ये रहा। ये डायग्राम के हिसाब से दिखाया है, वो चित्र अलग होता है। एक्चुअल में चित्र जो गाड़ी में देखोगे ऐसा नहीं होगा, ये तो अलग अलग जगह लिख बनाए हैं ये ताकि समझ में आ जाए, अदरवाइज थोड़ा समझ में कम आते हैं। जैसे ये चित्र है, इसमें समझना थोड़ा सा कम हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें सारा कुछ एक जगह हो जाता है, ये दिक्कत हो जाती है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद कहाँ थे हम, यहाँ पे थे ना, इससे नेक्स्ट पे चलते हैं। ये हमारी थर्मोस्टेट है, देखो थर्मोस्टेट नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, हिंदी में कहो तो लिख देता हूँ, थर्मोस्टेट। काम इसका नाम के साथ साथ काम तो बता ही दिया था इसका, ठीक है ना। हाँ, धीरज की रिक्वेस्ट आई है भाई कि लाइक कर दो सभी भाई। हाँ, जिसको अच्छी लगती हो, अच्छी लग रही हो वीडियो, वो लाइक कर दो। अच्छा, इसमें इस एंगल से भी दिखाया है, थोड़ा टेढ़ा करके भी दिखाया है कि ऊपरी हिस्सा भी आपको दिख जाए। ये ब्रास है, ठीक है ना, ये ब्रास की बनी हुई आपको दिखाई दे रही है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, और यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है, एक स्प्रिंग। इसका काम क्या बताया था? काम ये बताया था कि जब बहुत ज़्यादा गर्म कूलेंट आता है, 80 डिग्री सेल्सियस के आसपास वाला कूलेंट आता है, तो इसमें लगी हुई जो वैक्स होती है वो पिघल जाती है और इसमें ऊपर की तरफ की बजाय ये नीचे की तरफ चली जाती है ये, और नीचे की साइड जाके बंद कर देती है, ठीक है ना, नाली को। कौन सी नाली को? जो बाईपास लाइन थी, बाईपास लाइन थी ना एक, जो कि ठंडे कूलेंट को वापस भेज देती थी इंजन में कि अभी इसको ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है, तो उसको बंद कर देगी। और वो जो ऐसे नीचे वापस जा रहा था ना इंजन में आपका कूलेंट, वो क्या करेगा फिर नीचे से बंद होने के बाद ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट कर देगा, ठीक है बच्चों। अगली स्लाइड में मैं आपको दिखाता हूँ। ये तो है बड़ा पूरा पार्ट, इसमें आपको इतनी सी दिखाई दे रही है। ये क्या है? थर्मोस्टेट है, थर्मोस्टेट। इसमें आपको पता भी नहीं चलेगा कहाँ से क्या थर्मोस्टेट। इसमें देखो यहाँ से नीचे से ये बाईपास लाइन है, बाईपास लाइन, इसमें वापस कहाँ जा रहा है ये? ये वापस इंजन में जा रहा है कूलेंट, ठीक है ना। इससे ऐसे था, और जैसे ही वैक्स पिघल के ये नीचे आया तो इसका रास्ता ऊपर की तरफ चेंज हो गया। अब कौन सी लाइन में जा रहा है ये आगे? ये जा रहा है आपका रेडिएटर की तरफ। कहाँ जा रहा है बच्चों? रेडिएटर की तरफ जा रहा है कूलेंट, कि इसको ठंडा करो भाई, ठंडा करके और फिर नीचे से पंप करते हुए वहाँ से आप इंजन में भेज दो इसको, ठीक है। चलो भाई अगले में देखें, इसमें देख लो चित्र तो ऐसा ही है, यहाँ से यूं गया, ठीक है बच्चों। ये क्या है आपकी थर्मोस्टेट है, थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट के बारे में तो समझा दिया था, आगे का चित्र नहीं दिखा था आपको यूं। इसमें देखो यहाँ पे जा रहा है ये, ठीक है बच्चों, यहाँ पे जा रहा है। और ये क्या है? रेडिएटर का ऊपर का टैंक, रेडिएटर का ऊपरी टैंक।
वैसे मैंने ये बता दिया था कि रेडिएटर के ऊपरी टैंक में जाएगा, उससे फिर नीचे आएगा और नीचे जब गिरेगा तो सामने से पंखा उसको ठंडा कर देगा। पर फिर भी मैं थोड़ा बड़ा कर करके दिखा रहा हूँ, शायद आपको यहाँ पे मैंने बताया भी था। हाँ, यहाँ पे इसमें ऐसे आएगा तो ये बड़ा सा रेडिएटर दिखाई दे रहा है अब इसको। अब ऊपर से नीचे की तरफ आएगा ये कूलेंट ऐसे, और सामने इसके पंखा लगा हुआ है, पंखा इसको ठंडा करता रहेगा। ये रहा पंखा यहाँ पे, ठीक है ना। तो पंखा यहाँ लगा हुआ है, ये देखो ये रहा पंखा, ताड़ी दिखाई दे रही है, पंखा पीछे थोड़ी सी, ये इसको ठंडा करता रहता है, ठीक है। अच्छा, अब चलते हैं हम आगे। ये भी बता दिया था, ये भी हो गया। अच्छा, एक चीज़ और कि अगर ये बहुत गर्म हो, ठीक है ना, कूलेंट, ये चीज़ भी वैसे बता दी थी, कूलेंट जो है ना वो बहुत गर्म है, बहुत गर्म है, ठीक है, तो वो बहुत प्रेशर क्रिएट करेगा, ठीक है, तो इसीलिए लिखा हुआ है इसमें high pressure, high pressure create करेगा। और यहाँ पे मैंने कहा था कि एक प्रेशर रेगुलेटर या प्रेशर रेगुलेटर वाल्व लगा हुआ है, ये पीछे समझाया था किसमें, अभी देखो हमारा था ये वाला, इस चित्र में देखो आप, ये रहा छोटा सा, ये रेडिएटर था, रेडिएटर के ऊपर ये प्रेशर कैप थी, ये ढक्कन। और अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर बन जाएगा ना गर्मी से, तो क्या करेगा वो इसको खोल देगा कि यार इस गर्म को थोड़ा सा इसमें डाल दो, इतने गर्म कूलेंट की ज़रूरत नहीं है, मत भेजो इसको इंजन में, बहुत गर्म है ये। तो ये प्रेशर से खोल देगा इसको ये, और यहाँ चला जाएगा कुछ कूलेंट, और कुछ कूलेंट फिर नीचे चला जाएगा। तो वही थोड़ा बड़ा करके हमने इसमें दिखाया है, कहाँ पे दिखा रहा था मैं, ये रहा। तो वो क्या करेगा, इसको प्रेशर से खोल देगा और यहाँ से ये रिजर्व टैंक में चला जाएगा, रिजर्व टैंक वाली पाइप में चला जाएगा कि तो वहाँ रहे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद वर्किंग वैसे यहाँ मैंने लिखा है पर आपको समझा तो दिया ही है, एक बार दोबारा और बता देता हूँ इसको। आपका रेडिएटर में आपने क्या किया, कूलेंट डाला, कूलेंट डाला, डाल दिया कूलेंट। कूलेंट जो है वो यूँ नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है, इन ट्यूब में से। और यहाँ पे क्या है आपका, ये लोअर टैंक है रेडिएटर का, लोअर टैंक, और ये इसको पंखा क्या कर देगा, इसको ठंडा कर देगा। और ठंडा होने के बाद आपका जो कूलेंट है यहाँ जाएगा पंप के पास, पंप इसको पंप मार के और भेज देगा सिलेंडर के पास या इंजन के पास, ठीक है। और यहाँ पे ये ठंडे वाला जो कूलेंट है इसको इंजन को क्या कर देगा, ठंडा कर देगा। पर इंजन को ठंडा करने के चक्कर में कूलेंट खुद गर्म हो जाएगा, और वो गर्म हुआ घूमता घामता कूलेंट चला जाएगा थर्मोस्टेट के पास। थर्मोस्टेट बोलेगी कि कूलेंट भाई साहब आप गर्म तो हो पर उतने गर्म नहीं हो, थोड़ी और गर्मी दिखाओ अभी। तो वो क्या करेगी, इसको नीचे भेज देगी वापस बाईपास लाइन के थ्रू इंजन में ही वापस चला गया।
अब ये बार बार गर्मी खा खा के, धक्के खा खा के, सर फोड़ फोड़ के सिलेंडर के साथ बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। बहुत ज़्यादा गर्म होगा ना तो यहाँ वैक्स पिघल जाएगी और वैक्स पिघलने से वो जो वैक्स फैलेगी, लिक्विड फैलेगा, वो इसको नीचे धकेल देगा, इसको ये यहाँ पे इसका रास्ता रोक लेगी और ऊपर वाला रास्ता खुल जाएगा यूँ। और ये रास्ता खुलेगा तो यहाँ से होते हुए ये आ जाएगा रेडिएटर के पास कि भाई साहब अब तो आप ही बचाओ, थर्मोस्टेट के हाथ खड़े हो गए, मैं बहुत गर्म हो चुका हूँ, फटे जा रहा हूँ, आग लग रही है मेरे अंदर, अब मुझे ठंडा करो। तो यहाँ पे कहेगा भाई आओ मेरे पास, ये यहाँ आएगा, यहाँ पंखा इसको हवा मारेगा, ये ठंडा करके यहाँ नीचे भेज देगा। और ये बेचारा ठंडा गर्म ठंडा गर्म ठंडा गर्म ही होता रहेगा, पर आपकी गाड़ी को ठंडा रखेगा ये, ठंडा मतलब ठीक टेम्परेचर पर रखेगा, ठीक है ना। हो गया इतना, ठीक है मेरे ख्याल से। आ, पाइप नहीं होती रिजर्व टैंक के नीचे, यहाँ पे होती है पाइप, ये रही, ये है आपका रिजर्व टैंक, ये रहा। क्या है बच्चों ये रिजर्व टैंक, ठीक है। इसमें रिजर्व में कूलेंट रहता है और ये फीड लाइन से ये अपने आप चला जाता है। अगर कम हो ना, अगर कम लगता है तो ये अपने आप इसमें चला जाता है और पूर्ति करता रहता है। ये ज़्यादा हो तो यहाँ से प्रेशर से इसमें आ जाता है, ठीक है, और कमी होती है तो नीचे वापस सेम लाइन में चला जाता है, ठीक है बच्चों। तो मेरे ख्याल से ये हो गया। अगर किसी बच्चे को कोई पार्ट, कोई चीज़ समझ में ना आ गई हो तो ज़रूर बताना। ठंडा मतलब कोका कोला। अब बताओ गर्मी पड़ रही है, अभी तो एसी है, अब बाहर निकलूँगा तो अब कोका कोला कुछ ठंडा पीना पड़ेगा अभी। सुमित आपने तो है मजबूरी खड़ी कर दी अब तो, ठीक है ना, जल्दी से ठंडा मिल जाए अब। अच्छा अब इसमें कुछ हम क्वेश्चन पूछ के देखता हूँ आप बच्चों से, आपने क्या सीखा। Engine Cooling System है, उसमें थर्मोस्टेट का उद्देश्य क्या होता है, थर्मोस्टेट क्यों लगाते हैं, ये सुमित आप ही बताओ, ठीक है। हाँ भाई अमित आप बता दो कि इसमें थर्मोस्टेट क्यों लगाते हैं। थर्मोस्टेट मैंने बताया था ना, पर अभी नहीं बताऊंगा, आप बताओ। नहीं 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 नहीं, डी तो नहीं आएगा, सी नहीं, ये भी नहीं आएगा, और बताओ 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 इसमें कौन सा आना चाहिए। ए ऑप्शन ज़्यादा सही है, हाँ बिल्कुल ए ऑप्शन। क्यों? क्योंकि ये कूलेंट को उबलने से रोकता है, ठीक है ना, कि कूलेंट है वो अगर ज़्यादा गर्म नहीं है तो ये नीचे छोड़ता रहता है थर्मोस्टेट की, वापस चला जाए इंजन में, वापस चला जाए इंजन में, और वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, इसका एक टेम्परेचर सेट होता है जैसे 80 डिग्री सेल्सियस, तब वो क्या करता है कि अब तो ये उबल जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तब वो उसको आगे भेज देता है। तो कूलेंट को उबलने से रोकने के लिए, कूलेंट को उबलने से रोकने के लिए ये मान लो थर्मोस्टेट कार्य करता है, ठीक है। एक इसमें बी ऑप्शन है, वो भी काफ़ी क्लोज है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि इंजन है ना, इंजन उसको जल्दी गर्म होने देता है, इंजन को जल्दी गर्म होने देता है। वैसे कैसे कि वो जो कूलेंट है वो अगर ऊपर चला जाता थोड़ा सा गर्म होता ही तो इंजन गर्म नहीं हो पाएगा, बट ये क्या करता है, थोड़े से गर्म कूलेंट को वापस भेज देता है बाईपास लाइन से, ऊपर जाने ही नहीं देता, तो इंजन को जल्दी गर्म भी कर देता है ताकि गाड़ी जल्दी गर्म भी हो जाती है, ये काम भी करता है। तो ये चीज़ है, तो मुझे ज़्यादा बेटर इसमें ए ऑप्शन लग रहा है, ज़्यादा बेटर ये वाला, पर बी भी इसके काफ़ी क्लोज है, ठीक है। अच्छा, प्रैक्टिस सेट भी कराएंगे, बिल्कुल कराएंगे बच्चे। एयर कूलिंग ज़्यादातर खालिस्तान के लिए पसंद की जाती है, एयर कूलिंग किस सिस्टम में ज़्यादातर होती है ये बताओ, ठीक है, बताओ बच्चों कौन सा आएगा। Delhi police driver trade test में कौन कौन से शेप बनवाते हैं? शेप का मतलब क्या है आपसे दीपक, शेप कैसे? डी आ रहा है मोटरसाइकिल, बिल्कुल सही। मैंने ये कहा था कि जो हल्के आपके वाहन होते हैं ना, हल्के वाहन, ठीक है ना, हल्के वाहन ही लिख देता हूँ, हाँ हल्के वाहन और आपका बाइक जो हुआ उन सब के लिए, बाइक हल्के वाहन में आ गया ना, बाइक तो एक एग्जांपल है हल्के वाहन का, तो हल्के वाहनों में इसका ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है, एयर कूलिंग का। कोई टाइम था पहले जब एयर कूलिंग सिस्टम ही था, और जब आपकी गाड़ियाँ जो होती थी उसमें भी एयर कूलिंग सिस्टम का ही प्रयोग करते थे, पर गाड़ियाँ बहुत हीट करती थी, है ना, आग भी गाड़ियों में लग जाती थी। समस्याओं का निदान करने के लिए फिर बाद में लिक्विड या कूलेंट या वाटर कूलिंग सिस्टम आया था, ठीक है बच्चों। तो आपका डी आ जाएगा सही आंसर। जीतू ए नहीं आएगा इसमें, भारी ट्रक में नहीं काम करेगा एयर कूलिंग। एक रेडिएटर में, रेडिएटर आपने देखा था ना, आगे हांडी सी होती है जिसमें आप ऊपर से ढक्कन खोल के पानी या कूलेंट डालते हो, ठीक है, वो जो ठंडा करती है, पंखे के आगे लगी होती है। तो उस रेडिएटर में जल का संचारण खाली स्थान से होता है। संचारण मतलब कैसे चलता है उसमें जल, उसमें ऊपर से नीचे की तरफ आता है जल, एक तो ऊपर बना होता है, ऊपर टैंक बना होता है ऐसे, और ऐसे एक नीचे टैंक बना होता है, और ऐसे ट्यूब होती है। तो ऊपर से नीचे आता है या नीचे से ऊपर जाता है बताओ? बी सबका सही है, ऊपर से निचले टैंक की ओर आता है, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा आपका। वेरी गुड <clears throat> राकेश, बहुत बढ़िया। किस इंजन का रेडिएटर आकार में छोटा होता है? अब ये समस्या आ गई, ये हमने जो थ्योरी कर रहे थे ना हम, उसमें आया ही नहीं। कौन सा इंजन, ठीक है, पेट्रोल इंजन या डीजल इंजन। अब यहाँ पे ले लेते हैं पेट्रोल इंजन। एक तो पेट्रोल इंजन है हमारे पास, ये आ गया, और एक आ गया आपका डीजल इंजन।
अब इसमें डिफरेंस तो बहुत सारे हैं पेट्रोल और डीजल में। इसमें ये पूछा है रेडिएटर इसमें दोनों में लगेगा, है ना, रेडिएटर दोनों में लगेगा, तो रेडिएटर कौन सा किसका छोटा होगा ये बताना है, ठीक है। ए या बी या सी, बताओ कौन सा, ठीक है। काफ़ी बच्चों का ए आ रहा है, कुछ कुछ का बी आ रहा है, ये क्लियर कर दूँ। देखो पेट्रोल का सिस्टम क्या है, पेट्रोल में आपकी हवा जाती है, तेल जाता है, कार्बोरेटर का यूज़ होता है, ठीक है। स्पार्क प्लग से चिंगारी छूटती है, उसमें आग लग जाती है, पिस्टन घूमने लग जाता है, यही यही सब काम होता है। अच्छा, डीजल में क्या जाता है, शुरू में सिर्फ हवा जाती है, हवा को वो कंप्रेस करता है, तो हवा ज़्यादा जाती है क्योंकि तेल नहीं गया, जितना तेल जा सकता था पेट्रोल वाले में उसकी जगह भी वहाँ डीजल वाले में हवा ही गई, तो हवा ज़्यादा गई, और ज़्यादा हवा को वो थोड़ी सी जगह में करेगा तो कंप्रेस ज़्यादा करेगा, दबाव ज़्यादा मारेगा, हीट ज़्यादा पैदा होगी, ठीक है ना। तो डीजल इंजन में क्या होता है, हवा सिलेंडर में ज़्यादा जाती है, एक तो ये होता है, ये फ़र्क है ना दोनों में, हवा सिलेंडर में ज़्यादा जाती है, ठीक है भाई। अच्छा, दूसरा कंप्रेशन ज़्यादा होता है, दबाव ज़्यादा होता है कि हवा ज़्यादा है और वो पिस्टन जो है वो तो उतना ही बड़ा होता है, ऐसा तो है नहीं कि पिस्टन छोटा होगा, वो पूरा पिस्टन आएगा और ऊपर से हवा भी ज़्यादा आई हुई है तो वो उसको बिल्कुल दबाएगा ऐसे, ठीक है ना। जितना बड़ा पिस्टन है ऐसे ऐसे आके वो यहाँ तक आना है तो यहाँ तक दबाएगा, तो हवा इतनी थी, वो पिस्टन नीचे नहीं आया, थोड़ी सी जगह में हवा को इकट्ठा कर दिया उसने, तो हवा गर्म होगी बहुत, ठीक है। तो कंप्रेशन इसमें क्या होता है बच्चों, ज़्यादा होता है, डीजल इंजन की कंप्रेशन रेशियो ज़्यादा होती है। अच्छा, उसके बाद क्या हो जाएगी, हीट भी ज़्यादा होगी, कंप्रेशन ज़्यादा होगा, दबाव ज़्यादा पड़ेगा तो हीट क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। तो इसका मतलब इंजन गर्म भी ज़्यादा होगा, इंजन गर्म इसमें ज़्यादा होगा डीजल वाला, ठीक है। तो इसलिए इसमें रेडिएटर क्या चाहिए, बड़ा चाहिए। इसमें रेडिएटर, रेडिएटर क्या चाहिए बच्चों, बड़ा चाहिए, किस लिए, ठंडा करने के लिए। जो हांडी सी होती है ना जिसमें कूलेंट आता है ऊपर से नीचे की तरफ जाता है, वो हांडी बड़ी होगी तो उसमें ज़्यादा कूलेंट आएगा, और थोड़े से कूलेंट से, जैसे ज़्यादा पानी से आप ज़्यादा ठंडा कर सकते हो कोई भी चीज़ को, अगर ज़्यादा ठंडा पानी आपके पास है तो। अगर आपके पास ठंडा पानी है आधा गिलास, उससे क्या क्या ठंडा करोगे आप, है ना। तो इसलिए, अरे ये क्या क्या हो गया, चलो इसको बंद करो, ये हो गया ना। तो इसमें क्या चाहिएगा, इसका मतलब सिंपल अपोजिट हो गया आपका। इसमें रेडिएटर क्या हो, इसमें रेडिएटर चाहिए छोटा।
रेडिएटर छोटा चाहिए कौन से इंजन में? पेट्रोल इंजन में। ठीक है बच्चों, तो आपका आंसर आ जाएगा ए चौथे का। आगे चलें अब, आउट ऑफ सिलेबस हो गया सुमित। देखो हम क्या कर रहे थे, हम पेट्रोल इंजन डीजल इंजन पढ़ा था, अगर हमने उसको पढ़ेगा उसको याद करेंगे वहाँ से ही क्वेश्चन बन जाएगा, क्योंकि हमें रेडिएटर बताना है छोटा छोटा रेडिएटर उसमें काम आएगा जिसमें गर्मी कम है, जिस इंजन में छोटे रेडिएटर रेडिएटर से हम ठंडा कम कर पाएंगे, यानी कि जिसमें ठंडा करने की कम ज़रूरत हो, यानी कि जो गर्म ही कम होता हो। कौन सा गर्म कम होता है, पेट्रोल या डीजल? ठीक है, हीट किस में कम होती है, मतलब यानी कंप्रेशन किस में होता है, हवा किस में कम जाती है। सिंपल, वहाँ पहुँच गए हम वापस। अच्छा, थर्मोस्टेट वाल्व बंद स्थिति में होता है, ठीक है, बंद स्थिति में रहता है। मैंने बताया था ना कि एक टेम्परेचर 80 डिग्री जाएगा तो वैक्स पिघल जाएगी और थर्मोस्टेट खुल जाएगा, अदरवाइज वो बंद रहता है, उसमें वैक्स रहती है, ठीक है ना, मोम रहता है उसमें। तो थर्मोस्टेट बंद रहता है तो क्या होगा, किसी न किसी निष्क्रिय गति, इंजन धीरे धीरे गर्म हो जाएगा, <clears throat> शुरू करना मुश्किल होगा, इंजन ज़्यादा गर्म हो जाएगा, ठीक है ना। Rough engine will warm up slowly, starting will be difficult, engine will overheat, ठीक है ना, इंजन ज़्यादा गर्म हो जाएगा। ये ऑप्शन लग रहा है मुझे इसमें डी ठीक। अरे आपने तो सभी लगा दिए, ए बी डी, एक ने वी भी कह रखा है, कौन सा करें अब इसमें से, ठीक है। अच्छा, इसमें ये देखो कि थर्मोस्टेट वाल्व है वो बंद स्थिति में रहता है, खुलता नहीं है। ये कह रहा है ना कि बंद स्थिति में रहता है, खुलता नहीं है, तो फिर क्या होगा, <clears throat> यहाँ पे थर्मोस्टेट है, ठीक है, यहाँ से इसमें क्या आता है, कूलेंट आता है, और दो रास्ते हैं इसके, या तो ऊपर जा सकता है वो और या नीचे जा सकता है। नीचे से वापस किस में चला जाता है, इंजन में। और अगर ये बंद रहता है इसका मतलब ऊपरी रास्ता बंद, ठीक है ना, ये नॉर्मल स्टेज है नीचे की तरफ, ये बंद रहता है, ठीक है। तो ये नीचे जाता रहेगा, जाता रहेगा, जाता रहेगा, कूलेंट गर्म होता रहेगा, होता रहेगा, तो इससे क्या हो जाएगा, इंजन ज़्यादा गर्म हो जाएगा, इंजन क्या हो जाएगा, ज़्यादा गर्म हो जाएगा, ये ये हो जाएगा आपका, ठीक है, डी, ठीक है। अच्छा, कूलिंग फैन है, कूलिंग फैन बताया था ना, जो पंखा है आपका, वो क्या है, इंजन और रेडिएटर के बीच फिट किया गया है, ये तो हाँ सही है, यहाँ पे रेडिएटर था, यहाँ पे आपका पंखा था और इसके पीछे आपका इंजन लगा हुआ था, सिलेंडर वगैरह, ठीक है ना, तो ये तो बिल्कुल सही है। अच्छा, बेल्ट और पुली द्वारा, उसमें बेल्ट होती है ना वो चलने के लिए, पंखा घूमेगा कैसे, बेल्ट से। और कैम सेट से, कैम होता है, यहाँ पे कैम आएगा, कैम साफट, इस वर्ड को थोड़ा ठीक कर दूं मैं, कैम साफट, कैम साफट से संचालित, जो कैम साफट इंजन से जुड़ी होती है ना, उसी से चलेगा। ऐसा नहीं है कि कोई अलग से बिजली में तार लगाना पड़ेगा इसका, ठीक है। तो उपरोक्त सभी आ जाएंगे इसके, ठीक है ना। पंखे का जो सिस्टम होता है ना, कहीं पे अगर हमारे पास चित्र उसका पड़ा हुआ है, शायद इसमें दिख जाए। यहाँ देखो ये पंखे की ताड़ियाँ हैं, ये बेल्ट है आपकी, दिख रही है बेल्ट आपको, ये ऐसे आती हुई, ये आपकी क्या है, साफट है, वो कैम साफट, ठीक है। ये रेडिएटर है, इधर इंजन है, इनके बीच में है, और ये ये आपकी पुली हो गई। ये पुली, पुली के ऊपर क्या चढ़ी हुई है आपकी, ये आ गई बेल्ट। कैम शाफ्ट के ऊपर पुली चढ़ाई है, कैम शाफ्ट के ऊपर बेल्ट टिकेगा नहीं, तो उसके ऊपर ऐसी पुली चढ़ाओ जहाँ पे बेल्ट पूरा पूरा फिट आए, एक धारी सी होनी चाहिए बीच में ऐसे पतली सी जिसमें बेल्ट फिट आ जाए। तो पुली और बेल्ट चढ़ा दी कैम शाफ्ट के ऊपर, पंखा चल पड़ा, ठीक है। तो हम इसमें सारे ऑप्शन लेंगे, ऑल ऑफ the above, उपरोक्त सभी, ठीक है। ये हो गया इसमें उपरोक्त सभी कूलिंग फैन वाले में। अच्छा, अब ये देखो सातवां, सातवें में क्या करेंगे हम, एक प्रणाली जो इंजन के तापमान को नियंत्रित करती है के रूप में जानी जाती है। तापमान को कंट्रोल में रखती है, इंजन का तापमान है ना, उसको कंट्रोल करती है वो, उसको प्रणाली मतलब सिस्टम को क्या कहते हैं। अगर यहाँ देखोगे तो बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा, कूलिंग सिस्टम होता है वो जो टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। और शीतलन प्रणाली भी समझ में आ सकता है, थोड़ा सा मुश्किल वर्ड है पर ये तो ईजी है क्वेश्चन है ना। कूलिंग सिस्टम देखते ही आपको समझ में आ जाएगा। ए मंजीत, ये देखो यार बी कैसे हो गया, थोड़ा सा ध्यान दो यार, ठीक है ना। थोड़ा सा आप रिवाइज करो पिछली क्लासों को जो हमने पेट्रोल इंजन डीजल इंजन पढ़ा है, है ना। थोड़ा सा और मेहनत करो, एक्स्ट्रा मेहनत, ठीक है बच्चे। अच्छा, कूलिंग सिस्टम, शीतलन प्रणाली मतलब क्या हो गया आपका, कूलिंग सिस्टम, ठीक है। में पानी को जमने से रोकने के लिए, उसमें पानी जमे ना। कूलिंग सिस्टम में जैसे सर्दियाँ आती है और आप पहाड़ों वगैरह पे हो, शिमला में हो, मनाली में हो, तो वहाँ वो जम भी सकता है, बर्फ़ बन सकती है, तो उसमें इसको जमे ना, उसके लिए कुछ रासायनिक विलयन हो। इसीलिए तो एक बच्चे ने बताया भी था आज, मोहित ने, कि पानी की जगह कूलेंट इसलिए डालते हैं कि कूलेंट जल्दी से जमता नहीं है, पानी जम जाता है, ठीक है। तो फिर भी अगर कोई पानी यूज़ कर रहा है और वो जमता है तो उसमें रासायनिक विलयन कुछ मिलाया जाता है। तो क्या मिलाते हैं उसमें, फ्रिज, जल फ्रिज, एंटी फ्रिज, ये आएगा एंटी फ्रीज। मतलब फ्रीज तो वो हो गया ना जो फ्रीज कर दे, फ्रीज का मतलब क्या होता है, ठंडा करना। जैसे आपके घर में फ्रीज है तो फ्रीज बोलते हो, रेफ्रिजरेटर बोलते हो, उसका मतलब ठंडा करना। आपको ठंडा होने से बचाना है, ठंडा करना नहीं है, तो मतलब एंटी फ्रीज, समाधान, समाधान मतलब सॉल्यूशन, एंटी फ्रीज सॉल्यूशन कोई ऐसी चीज़ डालनी पड़ेगी आपको। तो सी आ गया, ठीक है, सी आपका सही है, लगभग सभी बच्चों के मेरे ख्याल से सी है, ठीक है। मंजीत कह रहा है कूलेंट जंग नहीं लगने देता, बताओ।
हाँ, पानी से जंग ज़्यादा लगता है कोई भी चीज़ में, बिल्कुल सही, बहुत अच्छा दिमाग आप बच्चों के अंदर, तो वेरी गुड। अच्छा, निम्नलिखित में से कौन एयर कूल्ड इंजन का एक लाभ है? अच्छा, एयर कूल्ड इंजन, अब हम जो कर रहे थे वो तो आपका कूलेंट वाला था, दूसरे शब्दों में ऑयल कूलिंग था, तीसरे शब्दों में क्या कह रहे थे कि हमारा सिस्टम हांडी वगैरह है तो पानी भी हम डाल सकते हैं उसमें, वाटर कूलिंग सिस्टम था। एयर तो नहीं था, एयर में तो सिर्फ या तो पंखा चाहिए या पंखा ही नहीं चाहिए, जो भगवान हवा दे रहा है उसी से वो ठंडा होता रहेगा, या पंखा लगा दो, ठीक है। तो आपका एयर कूलिंग सिस्टम का लाभ क्या है? इसका डिज़ाइन सरल है, आपको रेडिएटर, हांडी वगैरह, ये रिजर्व कूलिंग, तेल वेल डालने का झंझट ही नहीं है, बहुत सारे पुर्जे ही नहीं लगाने पड़ेंगे आपको, पंप नहीं मारना पड़ेगा उसको तेल को, ठीक है ना, थर्मोस्टेट नहीं लगानी पड़ेगी कि वो गर्म या ज़्यादा कम गर्म तेल को देखे, ठीक है। अच्छा <laughs> एडी मिशन दिल्ली पुलिस, आपका नाम भूल जाता हूँ, आप मजाक बड़ा अच्छा करे, बताओ क्या नाम है आपका? दीपक, आपका कमेंट मैंने पढ़ा, दो तीन बार पढ़ा, बार बार लिखते हो, बार बार मत लिखा करो कमेंट को किसी को भी, पढ़ाई में ध्यान लगाया करो। अब देखो आप बच्चे पढ़ाई में ध्यान नहीं लगाओगे तो वहाँ गाड़ी का ट्रेड टेस्ट की बारी नहीं आएगी। पहले रिटर्न तो निकाल लो गुरुजी, बाद में होगा ट्रेड टेस्ट, तो फिजिकल भी होगा। तो पहले पढ़ाई पे ध्यान क्यों नहीं दे रहे, मेरे समझ में ये नहीं आ रहा। दूसरी बात कि कुछ कमेंट मैं देख लेता हूँ, अगर मुझे पता नहीं है कि क्या क्या ट्रेड टेस्ट में वो कौन कौन सा करवाएंगे, तो इसलिए ऑन the spot में आंसर नहीं देता, क्योंकि कई आंसर बहुत ही सोच समझ के देने होते हैं, ठीक है ना, अच्छे से चेक करके देने होते हैं। तो आप क्लास ख़त्म हो जाएगी, अब ख़त्म होने के बाद फिर कमेंट में डाल देना, वहाँ वो पड़ा रहेगा, और मैं, मेरी टीम, कोई भी जिसको पता होगा वो आंसर वहाँ पे दे देगा। बहुत सारे लोग उस कमेंट को देख पाएंगे, फिर ये तो चला जाता है। ऐसे किया करो आप, है ना, बार बार करने के बजाय। अच्छा, इसे कम देखभाल और रख रखाव, देखभाल इसमें पुर्जे ही कम होते हैं, पुर्जे लिमिटेड से पुर्जे होते हैं, तो इसमें देखभाल भी कम देखनी करनी पड़ेगी इसमें। और निर्माण करने के लिए सस्ता है, सस्ता तो पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि पुर्जे कम है तो सस्ता पड़ेगा ये। आपको कूलेंट सिस्टम, रेडिएटर, ये सब कुछ लगाना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारे ही सही हैं इसमें से, ऑप्शन तो डी आ जाएगा आपका, ठीक है बच्चों। तो मेरी तरफ से ये कूलिंग सिस्टम पूरा हुआ, उम्मीद है आपकी तरफ से भी पूरा हो गया होगा, पर आपकी तरफ से पूरा नहीं हुआ। क्लास को आपने रिवाइज़ करना है, सेल्फ स्टडी आपने करनी है इसकी, ठीक है ना। इसके अलावा भी आपको जहाँ से भी मटेरियल मिलता है, बुक से मिलता है, वहाँ से आप पढ़िए। क्वेश्चन कुछ मैंने करवाए हैं, इसके अलावा और क्वेश्चन मिले वो भी प्रैक्टिस कीजिए, आपने खूब पढ़ना है, ठीक है ना। होमवर्क भी तो करना होता है, ये तो क्लास वर्क हो गया, तो आप कीजिएगा। कल फिर मिलते हैं आपके साथ एक नया टॉपिक लेकर, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।